तो आज मुझे पता चला कि Geeks4Geeks ने 160 Days of Problem Solving Challenge स्टार्ट किया है तो देर मत किजेगा, रेजिस्टर कर लिजे जाकर के क्योंकि हाँ, हम लोग तो daily problem of the day बना ही रहे है तो चलो देखते हैं, आज का problem of the day क्या है? हमें एक array दिया गया है, जहां हमें push करना है सारे zeros को given array के right end में जब हम लोगों को maintain करकर रखना है order जो है, यानि कि 1,2,4,3,5 का order सेम रहना चाहिए जैसा question में दिया गया है, तो हम लोग क्या करेंगे इसको बनाएंगे smart way में क्योंकि हम लोग C++ use करते हैं, तो हमारे पास htl library है जहां पर बहुत सारे ऐसे function है जो हमें नहीं पता, तो हम लोग क्या करेंगे, ऐसे basic questions में उन सारे function को explore करेंगे पर हाँ, advanced way way में जाने से पहले, मैं एकदम basic way में बता देता हूँ, जो लोग नए है और दूसरे language करते हैं, उनके लिए better होगा, तो चलो, हम लोग देखते हैं पहले two pointer approach, हम लोग क्या कर सकते हैं, simple हम लोग ऐसा ले सकते हैं, int j equals to 0, देखो, बहुत लोगों ने ये question already बना लिया है, तो आप लोग इसको थोड़ा skip कर लेना, चले जाना advanced part में, लेकिन जो basic देखना चाहते हैं, उनके लिए मैं यह लिख रहा हूँ code, क्या कर रहा हूँ है, देखो, मैं सबसे पहले एक loop चलाऊँगा, i, n तक 0 से n, जो हम लोग को basic order of n में चलना है, उसके बाद हम लोग simple यहां पर एक check लगा सकते हैं, कि क्या मेरा, जो भी arr i है, वो non-zero element है, ठीक है, और यह जो j है न, वो j बता रहा है कि कहां पर मेरा 0 है, तो अभी तो i और j तो same है न, तो मैं यह पर फिर भी लिख सकता हूँ ऐसे, कि arr j will be equals to arr i, और मैं क्या करूंगा, j को increase करते वे चलूंगा, तो मैं j को नहीं बढ़ा रहा हूँ कब, जब मेरा arr i 0 है, ठीक है, यानि कि 1 इस जगह पर replace हो गया, 2 इसी जगह पर replace हो गया, लेकिन जब 0 आया न, तो मेरा j प्लस प्लस नहीं हुआ, j मेरा उसी जगह पर आगया, i प्लस प्लस हो गया, यानि कि जब मैं 4 के पास आओंगा, उसके बाद क्या है, arr i not equals to 0 है, तब मेरा j कहां पर था, j मेरा 0 वाले position पर था, यह successfully j को replace कर देगा इस जगह पर, और उसके बाद i, j कहां पर चला गया, 4 के पास चला गया, यानि कि 3 जो है, वह 4 पर चला जागा, 0 कुछ नहीं करेगा, फिर 5 कहां पर चला जागा, 3 के पास चला जागा, क्योंकि मेरा j जो है, वह counter कब increase हो रहा है, समझ गया, तो इसके बाद मेरा j कहां पर रहगा, j मेरा last element पर रहगा, जहां से मुझे सबको 0 करना है, यानि कि मैं एक और for loop लिख सकता हूँ यहां पर, और मैं यहां पर क्या करूँगा, j मेरा as it is रहगा, मैं simply check करूँगा, कि j मेरा less than n है, तो j++ कर दो, और क्या करो, arr j equals to 0 रख दो, बस यही मेरा काम हो जाएगा, और अगर आप चाहो तो j++ को यहां पर pre-increment, post-increment हमने पढ़ा है, तो मैं इसको j++ लिख सकता हूँ और यहां से इसको remove कर सकता हूँ, बस यही तो मेरा यहां पर code होगी, ठीक है, यही तो मेरा n है, तो मैं यहां पर compiler run करके दिखाता हूँ, और हमें successfully मिल गया 35400, तो यह था मेरा basic approach, लेकिन अगर आप इस वीडियो पर आयो हो, तो मेरा फर्ज है कि आपको कुछ नया सिखाना है, तो चलो, मैं इसको हटाता हूँ, मैं आपको बताता हूँ, एक line में code हम लोग कैसे लिखेंगे, तो आजकर जो function मैं ले करके आया हूँ, उसे कहते है हम लोग stable partition, अब देखो, stable partition कितना बढ़िया function है, और हम लोग इसको कितनी सारे जिगमें, अलग-अलग तरीके से use कर सकते हैं, तो stable partition क्या बोलता है, हमें आप कुछ array देदो या वेक्टर देदो जवाब कमन, और एक function मना दो, function में बोलो कि आपको किस element को partition करना है, ठीक है, मतलब condition क्या होगा partition का, और मैं आपको करकर रुख दूगा, और मैं order बिल्कुल भी change नहीं करूँगा, यानि कि यह 3 parameter लेगा, कि आपको कहां से कहां तक partition करना है, तो मुझे तो यहाँ पे vector रहना, तो मैं क्या करूँगा, array.begin से start करूँगा, और array.end तक जाओँगा, कि मुझे पूरे array को partition करना है, और third parameter होगा मेरा custom function, जो हम लोग बनाने वाल है, और custom function में मैंने आपको बहुत बार बनाया है, और हमने separate video भी बनाया था, जहाँ पर मैंने comparator बताया था ना, उसमें भी मैं आपको custom function के बारे में पढ़ाया, लिंक आपको description में मिल जाएगा, तो यहाँ पर हम लोग उसी function को use करेंगे, तो anonymous function है मेरा, type क्या रहेगा यहाँ पर, index, और मुझे return क्या करना है, यह basically boolean return करना है मुझे, कि किस way में मुझे partition करना है रहे को, मालूम मैं यहाँ पर लिख दूँ कि return, जो भी मेरा x है वो equals to equals to zero है तो उसको partition कर दो, बस यह मेरा true, तब यह क्या करेगा पता है, यह जितने भी zero है उसको start में लाके रख देगा, और जितने भी non zero है उसको last में जाके रख देगा, देखो, अगर मैं compile and run करू, और हाँ, य सिधा not equals to zero रख सकता हूँ, अगर मैं यहाँ पर not equals to zero लगा दू, तो क्या करेगा, सारे non zero element को start में रख देगा, और zero zero को last में रख देगा, तो यही है मेरा stable partition function, समझ के कितना असान था, हमें 3 parameter लगेंगे, कहां से array start करना है, कहां पर array खतम होगा, और मेरा third जो boolean return करेगा function, ठीक है, अब देखो, माल लोगर आपको question में आ गया, कि आप even number और odd number को separate करो, आप क्यों नहीं इस function को use करोगे, आराम से करोगे, क्या लिखोगे यहाँ पर, कि मेरा x जो है, अगर divide by 2 होता है, तो मैं double equals to लिख देता हूँ, तो यह क्या होगया, even number होगया, चलो compile and run, तो हाँ, हमारी question में भी क्या है, not equals to 0 को पहले रखना है, तो चलो, इसको देखते है, submit करके, कि हमारा काम होता है, कि नहीं, यह उपको समझ में आओगा, कि आप यहाँ पर कितने सहरा के function लिख सकते हो condition, जिस तरह आपको question में मांग रहा है, पार्टिसन करने का, तो कभी भी अ आज का problem of the day, कल में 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 रहा है नए question के साथ, अब तक के लिए goodbye, stay blessed, stay safe and keep coding